दोस्तों मैं सनी कुमार आपका शागत करता हूँ एक बार फिर से स्टडी जीरो टू हाई लिवल पर आज हम लोग डिसकस करेंगे आवर्थ सार्णी से समध्दित जितने भी प्रशन बनते हैं उन सभी को डिसकस करेंगे इस वीडियो में तो चलिए श्टार्ट करते हैं पहले प्रशन से पहला प्रशन है आधुनिक आवर्थ सार्णी तत्वों के परमानु करमांग पर आधारित है निम्द में से किस परयोग द्वारा परमानु करमांग का महत्तु सिद्ध होता है तो यह परयोग है एक्स किरन अस्पेक्टरा पर मोसले का काड़ी है तो इसका अंसर हो जाएगा बी ओप्सन नमबर बी अगला प्रशन है प्रशन नमबर दो एक तत्व का इलक्ट्रों विन्यास 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p3 है आवर्शार्णे में इस तत्व के समुव में सलग नीचे के स्थान के तत्व का परमानु करमांग क्या होगा तो इसका परमानु करमांग हो जाएगा तेतिस अगला प्रशन है यदि एक परमानु का इलक्ट्रोंिक विन्यास 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d3, 4s2 है तो इसे रखा जाएगा कौन से समुव में रखा जाएगा तो इसे रखा जाएगा पाँचवे समुव में इसका अंसर हो जाएगा C निम्न में से किसके इलक्ट्रों संख्या F2 plus Z equal to 26 में D इलक्ट्रों की संख्या के बरावर नहीं है तो इसका अंसर हो जाएगा chlorine Z b объяс 17 में P electron के option number A अगला question है निमन में से कौन सा परमानु कर्मांक एक धातू का है धातू का परमानु कर्मांक कौन सा है तो इसमें आप विन्यास निकाल निकाल सकते है तो इसका अंसर हो जाएगा अगर आपको डिटेल वाला वीडियो देखना है तो लिंक दे दिया जाएगा डिस्क्रिप्शन में स्टेडी जीरो टौ हाई लबल पर मौजूद है अगला प्रशन है छठा नंबर कौन सा कथन हाइडोजन परमानू के लिए सही नहीं है तो इसका पहला अफ्शन है या कुछ गुन हलोजन समूँ के समान परदर्सित करता है या कुछ गुन चाड़िये धात्व के समान परदर्सित करता है इसके आवर्थ सार्णी के सात्वे समूह में रखा जा सकता है इसे आवर्थ सार्णी के पर्थम समूह में नहीं रखा जा सकता है तो इसका अंसर हो जाएगा इसे आवर्थ सार्णी के पर्थम समूह में नहीं रखा जा सकता है अब संद्री अगला प्रशन है साथवा इन में से कौन सी उपधातू है तो उपधातू इस में से है आरसेनिक अगला प्रशन है निम्न में से किस तत्व का कौन सा जोरा आवर्थ सारनी के एक ही आवर्थ का है एक ही आवर्द का जोरा कौन सा है तो ये हो जाएगा सोडियम और क्लोडीन एक ही आवर्द का जोरा है अगला है नौवा प्रेश्ण रसाइन सासर के पिता किसे कहा जाता है तो ये कहा जाता है लेवोजियर को अगला प्रेश्ण परमानम करमांक 10, 18, 36, 54 और 86 वाले सभी तत्व क्या है तो ये सभी तत्व जो है अकडिय ग्यास है अगला प्रश्ण है आवर्चार्णी में दाहिनी और इस्थित तत्व है तो दाहिनी और इस्थित तत्व पहले पेज पर आवर्चार्णी है उसमें देख सकते हैं आप तो दाहिनी और तत्व इस्थित जो है वो हैं और धातु है middle में सब इधातू है अगला प्रश्ण है बारवा, आवर्ट सारनी के विकास में सबसे अधिक सक्ड़िय भाग लेने वाले बैजनिक कौन थे, तो सबसे सक्ड़िय बैजनिक थे, मैंड़लीफ मेंडिलिफ का आवर्थ सार्णी सबसे पहले करमबध तरीके से आया था लेकिन वो परमानु द्रब्यमान के उपर था और उसके बाद आधुनी का आवर्थ सार्णी आया परमानु संख्या पर अगला प्रश्ण परमानु करमांग छे वाले तत्व का आवर्थ सार्णी में अस्थान है चौथा अगला प्रश्ण तत्व एक्स वाई जेड तत्वा टी का इलक्ट्रोनिक बिन्यास दिया गया है आंतरिक कक्छा से प्रारंभ करने पर कौन सा तत्व सरवधिक धात्विक तत्व है तो सबसे ज्यादा धात्विक तत्व इसमें से है अप्सान नबर C, Z equal to 2881 जिसमें एक वैलेंसी इलक्ट्रोन है वो ज्यादा धात्विक तत्व है अगला प्रशन है आवर्तशारणी के फ्लोडिन सा मुँख में उपर से नीचे की और चलने पर क्या होता है उपर से नीचे की और जाने पर आईनिक तिर्जिया जो है बढ़ीगी बढ़िएगी, अप्सन नमबर C, अगला प्रश्न है, आवर्थ सार्णी के दिर्ग रूप में होते हैं, तो आवर्थ सार्णी के दिर्ग रूप में होते हैं, साथ 36 पंक्ती और 18 उर्द्वारा धर अस्तंब, अगला प्रश्न है, आवर्थ सार्णी में किसी आवर्थ में बा पर धात्विक गुन के आफ़ता है तो बाएं से दाएं जाने पर धात्विक गुन जो है घटता है अगला प्रश्ण है 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 इलेक्ट्रोनिक बिन्यास वाला तत्व होना चाहिए तो यह होना चाहिए एक धात्व क्योंकि इसमें वैलेंसी इलेक्ट्रोन आएग अगला प्रश्ण है आवर्थ सार्णी में दस्वां तत्व किसके अनुरूप होगा तो दस्वां तत्व जो है यह अनुरूप होगा दुतिय आवर्थ के अस्टक नियम के अनुसार नियूलेंड ने अस्टक नियम दिया था इनके अनुसार से अगर प्रमानु द्रब्यमा के करम में सजाया जाये तत्यों को तो पहला तत्यु आठ्वाट तत्यु के बड़ाबर होगा इस अनुशार से एलमीनियम विकर्णता निंग समबन घ्यन से घ्री अग्ला प्रशन परमानू करम बाइंक उनतीस वारां तयों तो झाह sincere यह हो जाएगा डी बलॉक में अगला प्रश्ण है दुरलव मिर्दा तत्व की कुल संख्या है चौदा अगला प्रश्ण है तईस्वा आवर्च साड़नी का दिर्ग रूप आधारित है परमानु के परमानु करमांक पर अगला प्रश्ण है चौविस्वा एक तत्व का इलक्ट्रोनिक विन्यास यह दिया गया है इसे किस आवर्च समूह या बलॉक में रखा गया है तो इसे रखा गया है आवर्च थर्ड बलॉक पी यह सभी निकालना आपको सीखना परेगा अगर आप अच्छे से पढ़ोगे इसका वीडियो मौजूद है प्रस्फे में सबसे हलकी genres है तो बहुत हीजी कॉस्चिन हुए सबसे हलकी धातु लीथियम सबसे भाड़ी धातु है औसमियम में कव प्रस्द्ध मैं से कौ शाद्तक है दूर्भ मिर्दा शाद्तक है तो लेंकर शीर्याम सबसे समान लें लेंधेनौाइड कौन सा, सबसे समान लेंधेनौाइड है सीरियम लीथियम मेगनेशियम से रसाइनिक बिवार में समानता पर्दरसित करता है क्यूंकि तो इसका अंसर हो जाएगा समान आकार, समान रिन विद्धिता और समान उच्छ धुरुवन छमता के कारण अगला प्रश्ण है 29 तत्त जिसके परमानुकर्मांक 9, 7, 35, 85, 85 हैं वे सभी क्या है तो ये सभी जो है 9, 7, 35, 85, 85 ये सभी आ जाते हैं हेलोजन समुव में अगला प्रश्ण है लिथियम और मेगनिशियम के रसाइनिक गुन समान होते हैं क्यों? लिथियम और मेगनिशियम के रसाइनिक गुन समान होते हैं क्योंकि विकर्ण संबंध परदर्सित करते हैं लिथियम और मेगनिशियम अगला प्रश्ण है विकर्ण संबंद परदर्सित करने वाले तत्व कौन सा है तो ये है पर्थम आवर्थ के तत्व और तीसरे आवर्थ के तत्व ये दोनों विकर्ण संबंद परदर्सित करते हैं अगला प्रश्ण है समूह चार का अंतरिम तत्व पाया गया है समुचार का अंत्रिम तत्व पाया गया है दुरलव धात्विक अप्सन नमबर B अगला है डी बलॉक के तत्व को क्या कहा जाता है तो डी बलॉक के तत्व को कहते हैं संकरमन तत्व तो कि इसमें जादा धात्व है कौन सा इलेक्ट्रोनिक बिन्यास उत्करिष्ट गयस का है तो इसमें देख सकते हैं जिसमें बैलेंसी इलेक्ट्रोन जीरो होगा वो उत्करिष्ट गयस होगा तो इसका अंसर हो जाएगा ओप्सन नमबर B ये वाला अगला प्रश्ण है अगला प्रश्ण है अगला प्रश्ण है तो धात्विक तत्व का संयोजन इसमें से हो जाएगा और सम नमबर D वाला जिसमें एक दो तीन तक वैलेंस इलेक्ट्रोन रहेगा आवर्ट्सार्णी के दिर्ग रूप में अधात्व को रखा गया है तो दिर्ग रूप में रखा गया है अधात्व को P बलोक में परमानो करमां का कौन सा यूग में S बलोक तत्व को परदरसित करता है तो S बलोक को परदरसित करता है तीन और बारा आधुनिक आवर्थ अगला प्रशन है, परतेख आवर्त में चार धात्व समान उस्ते बाहितम कोस्त में इलेक्ट्रोन की संख्या समान वोता है तो इना सब्सक्राइब अनोय होगा इसका आंसर हो जाएगा अपसे नंबर डी की इलेक्ट्रोन की संत्या सभिका को क्यों संख्या समान होती है या बंध बनाने के लिए एक लो इलक्ट्रोन की संख्या समान हो दिया अगर आपको जब भी एक्जाम में क्वेश्चन आ जाए और तीन अप्सन छोटे रहे और एक अप्सन जो है बहुत ज्यादा बरा हो या अबलिक करके कुछ लिखा हो तो ज्यादा आतर चांस होता है कि वही अंसर जाएगा अगला प्रश्न है आवर्चार्णी के किसी समूह में उपर से नीचे की और जाने पर कौन सा गुन धर्म और परिवर्तित रहता है तो सन्योजक्ता इलक्ट्रोन जो है ये गुन धर्म और परिवर्तित रहता है आवर्चार्णी मे परमानु करमांग सोले वाले तत्यू को किस समूह में रखा जाएगा तो सोले वाले तत्यू को रखा जाएगा सस्टम में अगला प्रश्णाय निर्म में से कौन सा विकर्ण संबंद परदसित करता है 45 नमबर क्वेश्चिन का अंसर हो जाएगा अगला प्रश्णाय संकर्मन तत्यू के आवर्थ में बाएं से दाएं चलने पर उसका परमानुक आयतन क्या होता है तो बाएं से दाएं जाने पर परमानुक आयतन कोई चैंज नहीं होता है इन में से कोई नहीं होगा आवर्चार्णी का दिर्ग स्वरूप किस ने बिक्सित किया दिर्ग स्वरूप जो है यह बिक्सित किया निल्स और बोर ने अप्सन नमबर बी अगला है डब्रेनर का त्रिक है डब्रेनर का त्रिक नियम क्या है डब्रेनर ने त्रिक नियम दिया था उसके अनुसार से अगर तत्त को परमनू द्रवमान के करम में सजायाचाए तो पहला इसका सोडियम जैसे इस तरह से सजायाचाए तो सोडियम का और अंतिम वाला का दोनों का योग, दोनों का आउसत बीच वाले के बराबर होगा यही है डॉब्रेनर का तिरिक नियम तो इसके अनुसार से इसका अंसर हो जाएगा option number C कलोरीन और आयोडीन को अगर जोडेंगे और दो से भाग देंगे तो ब्रोमीन आ जाएगा अगला प्रशन है नियम में से कौन सा तत्व उपधातू है गेलियम अगला प्रशन है वर्ग जिसमें सभी धातू होते है कौन से वर्ग में सभी धातू होता है तो इसका अंसर हो जाएगा यह 2A तत्व के आवर्टी नियम के अनुशार तत्व के गुन में भिनता संबन्दित है उसके 10 से तो ये भिन्दता संबंधित है उसके परमानु शंख्या से, अप्सन नमबर C, अगला प्रशने परमानु करमान का कीस वाला तत्व होगा, परमानु करमान का कीस वाला तत्व होगा, संकरमान तत्व, अगला प्रशने निम्ने से कौन सा D बुलोग तत्व है, तो D बुलोग होगा option number B अगला प्रश्न है तत्तु के गुन नाभिक में उपस्थिर 10 के संख्या के आवर्ध फलन होते हैं तो ये आवर्ध फलन होते हैं प्रोटोंस के अगला प्रश्न है आवर्ध सार्णी के विकास में किसका नाम संबन्दित नहीं है तो आवर्ध सार्णी के विकास में प्रावड का संबन्दित है न्यूलेंड का संबन्दित है लोथर मेर का संबन्दित है रधर फॉड का संबन्दित नहीं है अगला प्रश्न है सभी S-Block के तत्यों को आवर्ध सार्णी में रखा गया है किसमें तो सभी को रखा गया है फ़स्ट ए और सकेंड एक समूह में अगला प्रश्ण है किसके द्वारा रंगीन लवन बनते हैं तो रंगीन लवन बनते हैं संक्रमन धातू के द्वारा अगला प्रश्ण है वे तत्व जिसमें S और P orbital होते हैं क्या कहलाते हैं S और P orbital वाले तत्व कहलाते हैं अक्रिय ग्यास अगला प्रश्ण है एक तत्व जिसका अगला प्रश्ण है किस धातू की अंतिम कक्ष में दो इलेक्ट्रॉन होते हैं तो इसका विन्यास निकालके निकाल सकते हैं इसका अंसर हो जाएगा बेरियम निवन में तत्व में जोडे में वह जोडा जो आवर्चारणी में उपधातू तत्व है अगला है इन में से कौन सा एक समान्य तत्व है तो एक समान्य तत्व हो जाएगा लिथियम अगला प्रश्ण है विकर्ण संबंध का कारण क्या है विकर्ण संबंध का कारण है तत्व के समान इलेक्ट्रोन और रेडियस अनुपात अगला प्रश्ण है किस वर्ग के तत्व सिगरता से रिनायन बनाते हैं तो सिगरता से रिनायन बनाते हैं हेलोजन वर्ग के तत्व एक आवर्थ में तत्व की व्यस्था का नियत करम क्या है तो नियत करम है नाभिक में बढ़ता हुआ आवेश अगला प्रशन है आवर्ट सार्णी परमानु तिर्जिया तत्व में दाएं से बाएं चलने पर क्या घटती है आवर्ट सार्णी परमानु तिर्जिया तत्व में दाएं से बाएं चलने पर जो है बढ़ती है समू में नीचे की और जाने पर परमानु का अकार इस कारण बढ़ता है किस कारण से बढ़ता है तो ये बढ़ेगा इलक्ट्रोन की संख्या के बढ़ने के कारण से अगला प्रशना है मुख्य तत्व समू में एक में जब हम आवर्थ-सार्णि के उस समूह में उपर से नीचे जाते हैं और दो जब हम उसी आवर्थ में बाइ से दाएं तरब जाते हैं तो परमानुस्तिर्जा करा होता है तो इसका अंसर हो जाएगा लगातार बढ़ती जाती है और दुसरा लगातार घट्ची जाती है अगला प्रशने है गलत कथन बताईए आवर्ट सारणी के किसी आवर्ट से चाहिती जिता बाईं से दाईं जाने पर क्या हता है तो हेलोजन का क्रियासिल्ता का करम पूछा जाता है तो फ्लोडीन, क्लोडीन, ब्रोमिन, आयोडीन ये इसका सही करम है किसी गैसिये परमानों के बाहरी काक्ष में ये कतिरिक्त इलक्टरॉन जोरने पर जो उड़ जावत्पन होती है उसे क्या कहते हैं तो इसे कहते हैं इलक्टरॉन बंधुता अगला प्रशना है 72 आवर्ट सारनी के किसी एक आवर्ट के परमानों करमांग बढ़ाने के साथ किस गुन में परसपर कमी आती है तो ये परमानों के आकार में परसपर कमी आती है अगला प्रशना, किरिये ग्यास के लिए उलक्ट्रौन बुंदूता क्या है अगला प्रशना इनने में से तो किसी पर्मानू की छम्ता का मापन है तो ये है इलक्ट्रोन आकर्सित करने का मापन अगला प्रश्ण है निम्न में से किसकी इकाई नहीं होती है तो इकाई नहीं होती है विद्यूत रिनात्मक्ता की इकाई नहीं होती है आवर्थ सार्णी के किसी आवर्थ में दाहिने और से बाई और जाने पर तत्यों की विद्यू तुरियनात्मक्ता क्या होती है तो तत्यों की विद्यू तुरियनात्मक्ता घटती है फ्लोरीन से कलोरीन, ब्रोमीन, आयोडिन की और चलने पर विद्यू तुरियनात्मक्ता क्या होता है तो विद्यू तुरियनात्मक्ता घटती है फ्लोरीन से कलोरीन अगला प्रश्ण आवर्थ सार्णी की तिर्थिये पंक्ति में सोडियम से कलोडिन तक विद्यू तिर्यनात्मक्ता पढ़ती है अगला प्रश्ण आवर्थ सार्णी में तत्वों का धात्विक गुन क्या हता है तो तत्वों का धात्विक गुन आवर्थ सार्णी में आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर घटता है और भर्ग में उपर से नीचे जाने पर बढ़ता है धात्विक गुर्ण अगला प्रश्न है निम्न में से कौन सा तत्व अधिक्तम संयोजक्ता को दर्साता है तो अधिक्तम संयोजक्ता को दर्साने वाला तत्व है सल्फर और कौन सा तत्व मुक्त आवस्था में मिलता है तो मुक्त आवस्था में पाजाता आउरम यानि सोना अगला प्रश्ण है आवर्थ सार्णी के समू में तत्तो को किस अधार पर रखा गया है तो आवर्थ सार्णी में तत्तो को रखा गया है संयोजी कोस में इलेक्टोन की संख्या क्या धार पर अगला प्रश्ण है फ्लोडीन, क्लोडीन, ब्रोमीन, आयोडीन को तो आवर्ट साडी में एक ही समुह सत्रय में रखा गया है क्यूंकि तो इसे रखा गया है इसके परमानू के बाहरी कोज में साथ इलक्ट्रोन होते हैं इसके लिए रखा गया सबी को एक गुरूप में उभः धर्मी हाइड्रोकसाइड का योगम होगा इसमें यह option नमर डी अगला प्रश्न है निमने से कौन सा आवर्ती गुन नहीं है आवर्ती गुन नहीं है 86 का होजागा D परवानिक दरबमान आवर्ती गुन नहीं है क्योंकि ये पर्मानु दर्विमान चेंज होते जाता है इलक्ट्रॉन त्यागने की सबसे अधिक परवर्थी वाला तत्व कौन सा है तो इलक्ट्रॉन त्यागने की सबसे अधिक परविर्थी है लोहा में अगला प्रश्न है अठासी वां तत्व के आवर्ती वर्गी करन के संदर्व में कौन सा कथन सही नहीं है तो आवर्ती वर्गी करन के संबंद में संकर्मन तत्व के डी उपकोस में इलेक्ट्रोन परमानुकर्मांग बढ़ने के साथ साथ एक आधिक रूप से भरते हैं ये थन सही है तत्व के गुन इसके परमानु करमांग के आवर्थ फलन होते हैं सही है धात्विक गुन की तुलना में धात्विक तत्व की संख्या कम है किसी आवर्थ ने परमानु करमांग बढ़ने के साथ साथ तत्व की पर्थम आयनन उर्जाव में बिर्धी नियमित नहीं हो तो यह हो जाएगा, नहां हो जाएगा, नहां हो, से कौन सा सिलवर का तो सिलवर का हो जाएगा अर्जिन थारिड को जाट इन में से कौन सा लोहा का किनी जाए मगनेट अग्ला प्रेशन है यह सब्सक्राइब गर आयरान के यह को परदरसित नहीं करता हैं की इस नहीं है बागी सभी हेमेटाइट मेगनेटाइट लिमोनाइट यह सभी आइरन के आइसक है जिंक का प्रमुख एसक है जिंक का प्रमुख एसक है पेला माईन केला माइन जिंग कैस्क है अगला प्रशन है पंचान ़िवे प्राकर्थिक पतार जिसे किसी धा तो का लापुरवक या मित्य वेयता से निसकर्शन किया जा सके हैं वे क्या कहलते Sunshine अगला प्रश्न है बॉक्साइड किसका ऑक्साइड एसक है तो बॉक्साइड जो है अल्यूमिनियम का एसक है कॉरंडम किसका एसक है तो कॉरंडम एसक है अल्यूमिनियम का ही है बॉक्साइड और कॉरंडम अगला प्रश्न है सिलिकान मुख्य अव्यव है सिलिकान मुख्य किसका मुख्य सुरत है तो पिंच ब्लेड है रेडियम का अगला प्रश्ण है लोहे का पर्मुक ऑक्साइड एस्क है तो लोहे का अगला प्रश्न स्वावा एक छूट गया भुपरपटी में सर्वधिक मात्रा में पाय जाने वाला तो कौन सा है तो सर्वधिक मात्रा में भुपरपटी में ऑक्सीजन पाया जाता है लोहे का परमुक ऑक्साइड है तो लोहे का परमुक ऑक्साइड है हमेटाइट सबसे अगला प्रश्ण एक सवद्वा कौन सा सत्य कथन है तो सत्य कथन है इसमें से सभी एस्क खनीज है लेकिन सभी खनीज एस्क नहीं है अगला प्रश्ण धातु कर्म एक परकिरिया है तो धातु कर्म जो है परकिरिया है आयस्क से धातु के निश्चकर्शन की परकिरिया है धा मेला काइट मेला काइट से क्वापर निकाला जाता है अगला प्रश्ण है सभी ऐस्क खनीज है लेकिन सभी खनीज ऐस्क नहीं है क्यों तो इसका कारण है सभी खनीज से धातु निसकर्षन आर्थिक रूप से सुगम नहीं होता है इसके लिए अगला प्रश्ण है फेन उत्पलावन विधी में पानी में मिला जाता है चीर का तेल अगला प्रश्ण है लो एस का संद्रन किस विधी द्वारा किया जाता है लो एस का का संद्रन किया जाता है चुम्बक उपक्चार विधी चुम्बक विधी अकरसित होके अलग हो जाता है अगला प्रश्ण है कालक का पढ़ियोग किसे हटाने में किया जाता है तो प्रेशन नमबर डी ए और अमली सुद्धी को हटाने में भी और चारी सुद्धी को भी हटाने में गालक का पड़ियोग किया जाता है अगला प्रेशन है 110 वा भट्टी में उप्योग होने वाला योगिक है जो सस्ता और उच गल्नांक वाला है तो इसका अंसर हो जाएगा अगला प्रेशन है प्रगलन किया जाता है तो प्रगलन किया जाता है वात्या भट्टी में गलाया जाता है धातूं को अगला प्रेशन है प्रगलन उस करम को कहते हैं जिसमें प्रगलन में क्या होता है प्रगलन में होता है असको पिघलाया जाता है अभी तुर डिसकर्स किया हम लोग विद्यूत अभगटनी सुद्धी करन में असुद्ध ध बादार्थ में उप्योग के लिए किस विधीद्वारा अती सुध्ध सिलिकन प्राप्त किया जाता है तो यह प्राप्त किया जाता है जोन परिशोधन विधीद्वारा सुध्ध सिलिकन अगला प्रशन है कौन सुमेलित है इनमें से कौन सुमेलित है तो इसका अंसर हो जाग हाइड्रोजन का वह गुन जो उसे छाड़िये धातु से अलग करता है कौन सा है तो छाड़िये धातु से अलग करता है वो है इसका अधात्वी गुन हाइड्रोजन का हाइड्रोजन का रंग क्या है तो हाइड्रोजन का रंग जो है हाइड्रोजन रंग हीन है अगला है 120 वा प्रश्ट इने में से कौन सा हाइड्रोजन को परतियस्थापित नहीं करेगा तो हाइड्रोजन को परतियस्थापित नहीं करेगा पाड़ा अगला प्रश्ट ने हाइड्रोजन नाम दिया गया था तो hydrogen जो है नाम दिया गया था लेवोजी अर्थ की द्वारा समुद्री जल से सुद्ध जल प्राप्त किया जा सकता किस विदी द्वारा समुद्री जल से सुद्ध जल प्राप्त कर सकते हैं विप्रित परासरन reverse osmosis द्वारा कौन सी धातू H2O को अपचाइत नहीं करेगा वो धातू है copper जल की औस्थाई कठोड़ता दूर की जाती है जल की औस्थाई कठोड़ता दूर की जा सकते हैं सिर्फ उबालके photographic में sodium thiosulfate का उपयोग किया जाता है क्यों तो इसका अंसर हो जाएगा धात्विक AGBR को NA3, AGSO3H2 संकुलन लवन के रूप में हटाने के लिए अगला प्रश्ण है छाड़िये धातू electron खोती है छाड़िये धातू electron खोती है S कक्ष से अगला प्रश्ण है सालवे बिधी किसे बनाने के लिए उपयोग करते हैं तो सालवे बिधी ammonia के लिए अगला प्रश्ण है sodium carbonate का अध्योगिक निर्मान होता है सालवे बिधी दारा अगला प्रश्ण है sodium carbonate के अध्योगिक निर्मान की विधी को क्या कहते हैं तो इस विधी को कहते हैं ली, बलॉंक परक्रम। अगला प्रश्ण है सही कथन को पाचानने के लिए। तो इसका प्रश्ण है। इसका सही कथन हो जाएगा। SCLIB के जलिय विलियन के विद्योत अब गटन दोरा तत्विक SCLIB बनाकर उसे पीरिथक कर सकते हैं यह स tenants कभी चाडिये धातू की विश्यस्ता क्या है तो चाडिये धातू की विश्यस्ता है manière तता विद्योत की अच्छी सुचा लग होता है चाडिये धातू अगला प्रश्ण है sodiyam hydride जब पानी में घोला जाता है तो क्या पैदा होता है सोडियम हाइड्राइड को जब पानी में घोलेंगे तो चार ये विलियन पईदा होता है अगला प्रशन है चार धातु के लिए चार सब्द उपयोग किया जाता है जो की दरसाता है और उधे की राख को हम लोग चार करते है चार धातु में सरवधिक क्रियासिल धातु सीजी में इसका कारण क्या है तो इसका कारण है दूसरे चार धातु के इलक्ट्रोन की आपक्छा इसका बाहिता में इलक्ट्रोन कुछ धीला बंदा रहता है इसलिए चार धातु के संदर में सत्य कथन कौन सा है तो चार धातु के संदर में सत्य कथन है धनायन परमानु से छोट अगला प्रश्ण है इनमें से सही कथन को पचानिए सही कथन है जिपसम में केल्सियम की पड़ती सत्ता प्लास्टर पेरिस से कम होती है अगला प्रश्ण है प्लास्टर पेरिस कठोर होता है क्यों प्लास्टर पेरिस कठोर होता है जल के साथ मिलने से अगला प्रशन है चारिये मिर्दा धातु से अगला प्रशन है सिमेंट का जमना एक क्या है सिमेंट का जमना एक उसमा छेपी अभिक्रिया है क्योंकि सिमेंट के जमने के बाद जो है हीट मुक्त होती है अगला प्रश्ण है चारी मिर्दा धातु में संबंधित है चारी मिर्दा धातु जो है संबंधित है S-Block से अगला प्रश्ण है विद्योत अफ़ घटे नीरिफाइनिंग द्वारा ऐलमुनियम का सुद्धिकरण क्या कहलाता है तो यह कहलाता है हूप विद्य अलमुनियम का सुद्धिकरण आगे चलते हैं 144 प्रश्ण है मोहर तुरन में जल के अनू की संख्या क्या है अगला प्रश्ण है समान ये फिटकिरी है समान ये फिटकिरी का सुद्र देखिए बहुत लंबा जो रहा है तो फिटकिरी का सुद्र होता है के टू एसो फोर एल टू एसो फोर होल थिरी ट्वेंटी फोर एच्टु ओ अगला प्रश्ण है आवर्चार्णी के तिर्थिये समों में उपस्थित तत्व आर के लिए सत्य क्या है तो आर के लिए सत्य है यह आर टू ओ थिरी बनाती है अगला प्रश्ण है बोरेक्स का जलिये विलियन होता है तो बोरेक्स का जलिये विलियन जिसे स्वाहागा भी करते हैं वो छाड़िये होता है अगला प्रश्ण है स्मोक स्क्रीन बनाने के लिए किसका उप्योग करते हैं अगला प्रशन है टंका किसके में सुर्धातmane का कारण है इसमें इन में से कोई न ही रहे के पास मुखत ऐलेक्तॉटर नहीं है इसका रसाइनिक बंधन इसका कारण है कारण द्वारा अंगिनत योगिक बनने का कारण क्या होता है तो कारण कारण द्वारा अंगिनत योगिक सबसे ज्यादा योगिक कारण चाहिए बनते हैं तो इसका सबसे में कारण है इसका स्रिंखला परविर्थी यह स्रिंखला इजी कि अगला प्रश्ण है सफेद फॉस्पॉरस के पी फोर अनुमें परमानु अंत्रिक्ष में बिन्यासित रहते हैं इसके चतुस फल किये कोने पर इसका अंसर हो जाएगा उप्सन नमबर ए अगला प्रश्ण है हड़ी अंधेरे में चमकती है क्यूं अंधेरे में हड़ी चमकती है फास्फॉरस के कारण तो फास्फॉरस में भी सफेद फास्फॉरस के कारण हड़ी अंधेरे में चमकती है सुन गरवाधान में इसी में रखा जाता है वेरी को अगला प्रशन है एक पदार्थ का दो या दो से अधिक क्रिश्टली संरचना में रहने का गुन क्या कहलाता है तो ये गुन कहलाता है बहुरूपता पॉलिमॉर्फिज्म अगला प्रशन है ओजोन से संबंदित औसत्य कथन कौन सा है ओजोन से संबंदित औसत्य कथ करती है अगला प्रश्ण है कौन बहुरूपता पर दर्सित करती है सभी इन में से सभी अगला प्रश्ण है ऑक्सीजन की खोज किस ने की तो ऑक्सीजन की खोज की थी प्रिश्ट लेने निर्मे से कौन से तत्व अपरूपता को दर्साते हैं तो अपरूपता को दर्साने वाले तत्व हैं सल्फर अगला प्रश्ण है ऑक्सीजन से ऑजोन प्राप्त होती है ऑक्सीजन से ऑजोन प्राप्त होती है सांत बिद्यूत विशर्जन से अगला प्रश्ण है ऑजोन का रंग में परिवर्तित कर देती है तो ट्रायमेथिल कागज को Знаset को उजोन परिवर्तित कर देती है बैगनी कलर में और सनरे वाइगनी में निर्मे से कौन सा चलको Gen नहीं है तो jusolkyogen नहीं है 165 जौका नहीं है सोडियम चलको जोजुन नहीं है अगला प्रश्चन है, स्मोग आवस्यक रूब से किसके कारण होता है? स्मोग जो है, आवस्यक रूब से होता है, O2 और N2 के कारण, ऑक्सीजन और नाट्रोजन उक्साइड के कारण, वह गैस जिससे जल के उपर प्राप्त नहीं किया जा सकता है, वह गैस है, S2. तू अगला प्रश्ण है निन्वे से कौन सा कथन ओजोन परत के संबंद में सही है तो यह कथन है अप्शन नमबर सी यह लाबदायक है क्योंकि ओजोन सुरी का पराबेगनी किरन को कारती है और जोन को मापने हैं डॉपसन इसकी काई है मापने की फॉजिन साधारन नाम किसका है फॉजिन है कार्बनिक क्लोराइड का साधारन नाम क्लोरिन का उप्योग नहीं किया जा सकता किसमें क्लोरिन का उप्योग जो है हम नहीं कर सकते सिल्वर और कॉपर के निसकरसन के लिए हैलोजन की परमानु संख्या बढ़ने से हैलोजन क्या ह तो हेलोजन की परवानुसंख्या बढ़ने से इलक्ट्रोन को शिखरता से गरहन नहीं कर सकते हैं वह तत जो जल में ऑक्सिजन मुक्त करता है कौन सा जल में ऑक्सिजन मुक्त करता है फ्लोरीन अगला प्रश्ण प्रश्ण आवर्चार्णी के समू साथ ए में एप से एक तक ऐस से आई तक जाने में निह southwest में बिरदी होती है तो यह वती होती है आइनिक तिर्जिया ग Mongoर में प्रश्ण होती है अगला है लो जो जन कि निम्लीखित गुन्में से कौन सा के लिए क्रम ए कुं सा करम सही है तो इसका अंग सब्सक्राइब। सबसे अधिक है, कौन सा सही स्मयलित नहीं है, तो सही सुमयलित नहीं है, D. सरवदिक ऑक्षिकारक हेलोजन है आयोडीन सबसे ज्यादा ऑक्षिकारक नहीं है फ्लोडीन है सबसे ज्यादा फ्लोडीन, क्लोडीन, ब्रोमीन, आयोडीन अगला प्रश्ण है बिरंजक चुर्ण लंबे समय तक रखा रहने पर अपनी सक्तिक हो देता है क्योंकि यह केल्सियम क्लोराइड तथा केल्सियम क्लोरेड में परिवर्तित हो जाता है अगला प्रश्ण है निम्मेंव से कौन सा उत्कृष्ट गैस सबसे कम धुरुवी होता है तो सबसे कम धुरुबी उत्किष्ट गैस होता है हिलियम जिसका परमानो संख्या दू होता है अगला प्रशन नोवेल गैस जो सरवधिक संख्या में योगिक बनाता है तो कौन सा नोवेल गैस सरवधिक संख्या में योगिक बनाता है जेनोन अगला प्रश्ण है कौन सी गयस पर किड़ती में दूसरों की तुल्ला में सरवधिक पाया जाता है आरगन गयस आरगन का परमनु संख्या ठा रहे होता है अगला प्रश्ण है कौन सी अक्रिय गयस द्रवी करन पर अपसमान्य ब्यवहार परदर्शित करता है हिलियम गयस अगला प्रश्ण है आरगन की आखरी कक्षा में इलक्टरौन की संख्या कितना होता है आरगन की आखरी कक्षा में इलक्टरौन की संख्या होती है आठ यह अपने अस्टक को पूरा कर लेते हैं इसलिए अक्रिय क्यास है Radium किस खनीज से निकालते हैं तो Radium निकालते हैं हम लोग Pinch Blades से अगला प्रशन है Novel Gas के अनू में कमपन उड़ जान नहीं होती है क्योंकि Novel Gas एक परमानविक होते हैं Option No.1 एक परमानविक होते हैं वायू में आरगन का परतिसत कितना है तो वायू में आरगन का परतिसत है 0.9% अगला प्रशन है आरगन की खोज किसने की आरगन की खोज की रेम सेने अगला प्रशन है निकेत में से कौन सी दुरलाव गैस कहलाती है तो दुरलाव गैस कहलाती है उप्रुक्त सभी हिलियम, नियोन, क्रिप्टन यह सबी दुरलाब ग्यास है अगला प्रस्ष स्बंख अग्यास का समोह परदर्सित करता है निम्न रसाइनिक क्रिया सीलता इसका अश्टक पूरा रहता है किसकी संजोजकता सुन्य होती है क्रिप्टॉन की क्योंकि यह अकडिय गयस है इसका अस्टक पूरा रहता है गहरे समुद्री पानी में गोताख और हिलियम में स्थित ऑक्सिजन गयस उपयोग करते हैं क्यूं तो गहरे पानी में हिलियम उपयोग किया था उच दाब पर यह अगला प्रशन है हिलियम की खोज किसने की तो हीलियम की खोज की थी फ्रेंक्लेंड तथा लॉक्यार ने अगला प्रशन है कौन सा नाभी की संलयन से उत्पन होता है नाभी के लिए संलयन से उत्पन होता है हीलियम हाइड्रोजन और हाइड्रोजन मिलके हीलियम हो जाता है अगला प्रश्न है सूची एक को सूची दो से मिलान करने का है तो इसका अंसर हो जाएगा option number D आप लोग इसका मिलान कर लिजेगा अगला प्रश्न है समान्य गलास का संगटक है तो गलास का सुत्र पूछ रहा है गलास का सुत्र होता है Na2O, CaO, 6 silicon oxide यह होता है गलास का सुत्र अगला प्राशने कौन सा तत्व दर्साए गई तत्व के पड़िवार में नहीं आता है तो यह तत्व है Iridium I.R.Z.E.W.T.U. 727 अक्रिये गैस यह नहीं है अक्रिये गैस नहीं है यह बागी सभी अक्रिय ग्यास है अगला प्रश्ण है सूची फिर से सूची मिलाना है एक सूची अन्वे का तो इसका अंसर हो जाएगा ये अगला प्रश्ण है केवल मरकरी ऐसी धातु है जो जीरो डिगरी सेंटिग्रेट पर द्रव होती है इसका कारण क्या है तो इसका कारण है इसकी अति उच्च आइनन उर्जा और दूरलव धात्विक आवन दोता है इसी लिए अगला प्रश्ण है संक्रवन धातु कान कौन सा गुन उसकी उत्परे रखिये सक्रिता के साथ जुरा होता है तो इसका परिवर्ड कि अधातु का निन में से कौन सा गुन उसकी उत्परे रखिये सक्रिता के साथ जुरा होता है तो इसका अंसर हो जाएगा परिवर्डी ऑक्षिकरन अवस्था अगला प्रेश्ण है लेंधे नाइड है लेंधे नाइड है लेंथेनाइड है छठी आवर्थ में 14 तत्व परमानुकर्मांक 58 से 71 तक जो है छठी आवर्थ में वो लेंथेनाइड है उसके बाद संक्रमन तत्व के लिए कौन सा कथन सही है संक्रमन तत्व के लिए कथन दी सही है ये परिवर्ती अक्सिकरन अवस्थाएं परदर्सित करती है अगला प्रशने सबसे अधिक क्रियासिल धातू कौन सा है तो सबसे अधिक क्रियासिल धातू है लोहा अगला प्रशने निम्ने से कौन सी धातू सरवधिक परभावी उत्परेरक का निर्मान करती है तो सदसे परभावी उत्परेविक का निर्मान करती है शक्डिय धातू, संकर्मन धातू अगला प्रशन है आईरन परिवार की सभी धातू का परबल चुम्बकिये गुन समानी रूप से क्या कहलाता है तो ये समानी रूप से कहलाता है लोह चुम्बकिये अगला प्रेश्न हैmons शंक्रमन भाटू अनुचुंबा'RE तो यह अनुचु करती है और यू उगमित इलेक्ट्रॉन के कारण अगला प्रेश्न है उसकी पर्मानुसंख्या 26 है था एक हभीस होता है परमानुसंख्या आयरन की तो लाप्रेश्न है प्लेटीनम, पैलेडियम, इरीडियम, कोतकिष्ध धातू, नोबल मेटल कहते हैं, क्यों? तो इसको नोबल मेटल कहते हैं, क्योंकि ये कई समान्य अभी कर्मा के पड़ती आउकडिये हैं, अगला प्रशन है, डी बॉलॉक के सभी, डी बॉलॉक तत्त की तरह जिंक तता अगला प्रशन है, किस संक्रमन धातू का उप्योग उत्परेरग के रूप में करते हैं, तो उत्परेरग के रूप में करते हैं, अगला प्रशन है, अधिकांस संक्रमन धातू के लिए सत्य नहीं है, कि ये अन्ता के अंधरित घंस नचना सटकॉन संक्रमन धातू के लिए सत्य नहीं है, अगला प्रशन है, कौन सी धातू नमी युक्त वायू में असानी से संचारित हो जाती है, तो सबसे असानी से संचारित होती है, आईरन, लोहा, सबसे ज्यादा जंगर होता है, अस्थाई चुंबक किस से बनता है, तो अस्थाई चुंबक बनता है, इस पात से, में आगला प्रश्न है को कि अगला प्रुशन है घंटा धातु हैं गंटा धात्व हे तो जर्मन सिल्वर सिर्फ जी रो पर सेंट हो साथ कि बने जहाज के तल को सुरक्षित रखने विए सबसे अधेक उपयोक्त सध्ध Kenneth Mountains P अगला प्रैश्वन है औरण की सबसे अधिक अस्थाई ऑक्सीकरन संख्या क्या है तो आरन की सबसे अधिक ऑक्सी करन संख्या कद अस्थाई अ Ken fundamental का सभी सुत्र आप केलोमल का सभी सुत्र है Dat Juивlla तू औरद्टू प्रशन है पाण विहलो सीक्रेंग इस पाप को लाल होने तक गर्म करना और फिरे धीरे ठंधा करना यही कर लाता है तापानू सीलन यानि पहले ताप देना उसके बाद सीथल करना अगला प्रशन है जंग जंग क्या जंग का सुत्र क्या है तो जंग का सुत्र हो जाएगा F2 O3 पलस F2 O2 अगला प्रशन है आइरन कारूप जिसमें सबसे अधिक कारवन अभ्यवैर तो सबसे जयादा कारवन अभ्यव होता है धलवा लोहा अगला प्रश्न है भारत में निर्मित इसपात में पर मुख घटक है मेगनीज और क्रोमियम अगला प्रश्न है इस पाद में होता है to steel में क्या होता है स्टील में होता है लोहा, कार्बन और मेगनीज, इसमें और भी निकल भी होता है, कोबाल्ट भी होता है, लेकिन स्टील के बहुत सारा कलासिफिकसन होते हैं, निर्म में से कौन सी धातु उभाई धर्मी उख्साइड बनाते हैं, उभाई धर्मी उख्साइड बनाने वाले ध अगला प्रशन है निम्न में से किसी मुर्खों का सोना भी कहते हैं तो मुर्खों का सोना कहते हैं आइरन पाइराइड को अगला प्रशन है ड्यूरा अलूमीन एक मिस्रधातु है तो ड्यूरा अल्मुनिया मेगनीशियम मेगनीज और कॉपर का अगला प्रशन है इंसूलीन म उपर्स्थित होता है जिंक अंसी की रुप से अगला प्रशन जलवालो यह इस इस सब्सा्राइक अधिकारवन होता है यह संशार्न-प्रति रोधी बी होता है यह रोता है भी सब्सार्विक फटतर 232 का गलत सुमेलित है मोनल धातु कॉपर पलस जिंक पलस टीन ये मोलन धातु ये गलत है बांकि जर्मन सिल्वर का कॉपर जिंक निकेल सही है अल्निको का फेरस अल्मुनियम निकेल कोबाल्ट ये सही है जुरालुमिन का अल्मुनियम कॉपर मेगनिशियम ये सही है लोहे का असोध रूप कॉन सा है, लोहे का असु दुरूप है धलवा लुहा यह भंगुर होता है, अगला प्रशन है आगला प्रैसाय की में श्रधातु से अगला प्रशन है, बस्पहन की दे अगला प्रशन एक आवर्त में अधिक्तम आइनन विभव परकट करते हैं अकडिये ग्यास अगला प्रशन आवर्त सार्नी में दिर्ग यप में होते हैं तो दिर्ग यप में होते हैं अगला प्रशन एक आवर्त सार्नी के किस समू में रखा जाएगा तो सतरा वाला जो है वो रखा जाएगा डी में सातवे समू में यदि किसी तत्व की परमनु संख्या 33 से है तो आवर्त सार्नी में किस में रखा जाएगा तो वो रखा जाएगा पांचवे आवर्त सार्नी में अगला प्रशन है तत्व जिनकी समान्य गुनक मल्टिपल ऑक्षी करन अवस्थाएं होती है तथा जिसके आयन अधिकतर रंगीन होते हैं वो संकरमन तत्व होते हैं अगला प्रश्ण है संकर्मन धात्व जिस कारण प्राय अद्नु चम्ब किया होते हैं वो कौन सा कारण है तो ये कारण है तंत्र में एक या अधिक और युगमित इलक्ट्रोन की उपस्थितिक कारण अगला प्रश्ण है वे तत्व जो समानिता बहु आक्षिकरन अवस्था पर दिर्सित करते हैं जिसके आयन समानिता रंगीन होते हैं वे क्या कहलाते हैं तो वे कहलाते हैं संकर्मन तत्व अगला प्रश्ण है अगला प्रश्ण है आइनन उर्जा नियत रहती है बाई से दाइं और चलने पर अगला प्रश्न है लीथियम से फ्लोरिन तक आवर्त में ऐनन विभव क्या होता है तो आइनन विभव जो है यह बढ़ता है अगला प्रश्ण है किस समू के तत्त की रिनायन बढ़ने की परवल परविर्ती है तो ये समू में से हो जाएगा C, oxygen, nitrogen, fluorine, chlorine अगला प्रश्ण है हेलोजन के संबन्द में औसत्य कथन कों सा है तो हेलोजन के संबन्द में औसत्य कथन है ये दूई परमानों के रिनायन बनाते है ये औसत्य कथन है अगला प्रश्ण है किसी आवर्त में बढ़ता हुआ परमानों करमान संकेत करता है जो ये संकेत करता है विद्यूत धनात्मक गुन की घटना का अगला प्रश्ण है किसी आवर्ट में बाएं से दाएं जाने पर आइनन उर्जा क्रमसा बढ़ती है अगला प्रशन है दिर्गाकार आवर्ट सार्णी के लिए उसत्य कथन कों सा है अवर्ट सार्णी में फ्लोरीन समूह के नीचे जाने पर क्या होता है तो फ्लोरीन के नीचे जाने पर आइनिक तिर्जिया बढ़ जाती है अगला प्रश्ण है इलेक्ट्रोन बंदूता है लिए इसकासित उर्जा जब ग्यासी अवस्था में किसी परमानू में एक इलेक्ट्रोन जोरा जाता है तो उसे इलेक्ट्रोन बंदूता कहते हैं अगला पस इतना ही था इसमें तीन क्वेश्चिन और बचे हुए देख लेते हैं छाड़िये मिर परमानु करमांक बढ़ने पर तत्व का धात्व एक लक्षन क्या होता है इन दोनों का अंसर आप कमेंट बॉक्स में लिखिए धन्यबाद इसमें इतना ही था इससे आपका सब एक्जाम में कबर हो जाएगा